नमस्कार, मैं हूं विवेक और आज के इस वीडियो में हम कबीर के दर्शन पर बात करेंगे, यानी कि कबीर का दर्शन कैसा था, उनके दर्शन से संबंधित विचार कैसे थे। यानी कि जब कबीर ब्रह्म की बात करते हैं तब उनके क्या विचार होते हैं, जब कबीर जीव पर बात करते हैं तब उनके क्या विचार होते हैं, जब कबीर माया पर बात करते हैं तब उनके क्या विचार होते हैं। इसी तरीके से जगत पर, मोक्ष पर और राम पर तथा भक्ति पर बात करते हुए कबीर किस प्रकार के विचार प्रस्तुत करते हैं, वही क्या होगा, कबीर का दर्शन होगा। इस पर हम इस वीडियो के अंदर चर्चा करने जा रहे हैं। आपको कबीर के दर्शन से संबंधित कोई भी परेशानी इस वीडियो को देख लेने के बाद नहीं रह जाएगी। अगर आप एमए कर रहे हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं और आपने हिंदी साहित्य विषय लिया हुआ है, या फिर आप यूपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं और वहां पे आपका ऑप्शनल हिंदी साहित्य है, तो यह वीडियो आप ही के लिए होने जा रहा है।
कबीर के दर्शन पर बात करते हुए सबसे पहले तो आपके मस्तिष्क में यह स्पष्ट होना चाहिए कि कबीर का उद्देश्य किसी दर्शन का प्रतिपादन नहीं था। जैसे कि उनका उद्देश्य, उनका जो साध्य था वो काव्य रचना नहीं था, सौंदर्य उत्पादन नहीं था, उसी प्रकार उनका साध्य दर्शन का प्रतिपादन भी नहीं था। उन ये सब मात्र उनके साधन हैं। उनका साध्य क्या था? उनका साध्य था समाज कल्याण, लोक कल्याण, जन जागरूकता, धार्मिक रूढ़ियों का विनाश, उसे मिटाना। इस प्रकार जब हम देखते हैं तो कबीर अद्वैतवादी हैं, एकेश्वरवादी हैं, द्वैत या समत्ववादी हैं, ब्रह्मवादी हैं, नाथपंथी हैं। क्या है यह पता लगाना थोड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि कबीर जो है उनका उद्देश्य काव्य रचना या दर्शन का प्रतिपादन या दर्शन पर चलना नहीं था। उनका उद्देश्य था समाज का कल्याण। तो इसके लिए उन्हें जो भी बन पड़ा उन्होंने वो सब किया है। वे कभी-कभी उनकी रचनाओं में हमें एकेश्वरवाद दिखाई दे जाएगा, कभी द्वैतवाद दिखाई दे जाएगा, द्वैतवाद या नाथपंथियों का प्रभाव भी उनकी रचनाओं में हमें देखने को मिल जाएगा। कबीर के संबंध में इस प्रकार की आलोचनात्मक अराजकता के मूल में हर एक आलोचक का निजी पूर्वाग्रह सक्रिय रहा। यानी कबीर के संदर्भ में बात करते हुए हर व्यक्ति जो है, जो साहित्य इतिहासकार रहा, वो किसी न किसी प्रकार पूर्वाग्रह से ग्रसित रहा, यानी कि उनके बारे में कोई ना कोई विचार बना के ही साहित्य उनके विषय में लिखने आया है।
और डॉक्टर रामचंद्र तिवारी ने इस तथ्य की पुष्टि की है कि वास्तविकता यह है कि कबीर के दार्शनिक विचारों के संबंध में निर्णय करते समय प्रत्येक विचारक किसी न किसी पूर्वाग्रह से प्रेरित रहा है। और मोहसिन फानी ने जब कबीर को मुवाहिद यानी कि एकेश्वरवादी कहा था तो उसका निर्णय इस्लाम की धर्म भावना से प्रभावित था। बाबू श्याम सुंदर दास ने कबीर को ब्रह्मवादी या अद्वैतवादी कहा तो वे यह मानकर चले थे कि निर्गुण संत धारा शंकराचार्य के अद्वैतवाद से किसी न किसी रूप में प्रेरित और प्रभावित है। यानी कि सब लोग अपने अपने विचारों से पहले से ही किसी प्रकार के पूर्वाग्रह से ग्रसित रहे हैं। उसी प्रकार डॉक्टर बड़थ्वाल ने उन्हें जो है अद्वैतवादी कहा है। तो पूरी निर्गुण संत परंपरा में व्याप्त विचारों को वेदांत के पुराने मतों के अंतर्गत व्यवस्थित करना चाहते थे। वे कुछ इस प्रकार का मत लेकर चल रहे थे। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने जब कबीर को द्वैत विलक्षण समत्ववादी कहा, क्या कहा? द्वैत विलक्षण समत्ववादी, तो वे नाथपंथी योगियों के सिद्धांतों को पृष्ठभूमि में रखकर कबीर की तुलना कर रहे थे। और इसी प्रकार जिन विद्वानों ने कबीर को स्वतंत्र विचारक माना है, वे कबीर की प्रतिभा से प्रभावित होने के साथ ही यह मानकर चले कि कबीर परंपरागत शास्त्रीय चिंतन के कायल नहीं थे। यानी कि जो इस प्रकार का विचार भी दे रहा है वो भी एक प्रकार के पूर्वाग्रह से ग्रसित ही है। ठीक है, अब यहाँ पे जैसे कुछ तथ्य आए कि उनको अद्वैतवादी कौन मानता है, उनको एकेश्वरवादी कौन मानता है, उनको जो है द्वैता द्वैताद्वैत विलक्षण समत्ववादी कौन मानता है। तो ये सब अगर आप किसी कंपटीशन का एग्जाम दे रहे हैं जिसमें हिंदी पूछा जाता है या फिर आप net jrf दे रहे हैं तो उसमें आपको इन तथ्यों से परिचित होना चाहिए। ठीक है, अद्वैतवादी डॉक्टर बड़थ्वाल ने कहा और द्वैताद्वैत विलक्षण समत्ववादी आचार्य हजारी प्रसाद ने कहा, एकेश्वरवादी यानी मुवाहिद किसने कहा, मोहसिन फानी ने कहा है। ठीक है, तो इस प्रकार के ये तथ्य हैं। अब जब कबीर ब्रह्म पर विचार करते हैं तो वे क्या कहते हैं, जैसे कि उनकी कुछ पंक्तियां हम देखते हैं कि ज्यों तिल माही तेल है, ज्यों चकमक में आग, तेरा साईं तुझ में है, जाग सके तो जाग। अब इनकी इन्हीं पंक्तियों से पूरा स्पष्ट हो जाता है कबीर का विचार ब्रह्म को लेकर किस प्रकार का था। फिर भी हम देखते हैं कबीर के काव्य में ब्रह्म एक है, उसका कोई रूप, कोई आकार, कोई व्यक्तित्व नहीं है, यानी कि वह क्या है, निर्गुण है। ठीक है, यानी कि निर्गुण ना कहकर निराकार कहें। ठीक है, क्या है, निराकार है। वह रूपातीत गुणातीत है, वह ना तो सगुण है ना निर्गुण, दोनों से परे है। वह क्या है, ना तो सगुण है ना ही निर्गुण है। ठीक है, निर्गुण या यह होगा जिसमें कोई गुण नहीं होगा, सगुण वह होगा जो गुण से ओतप्रोत होगा। लेकिन कबीर का जो ब्रह्म है वह दोनों से परे है, दोनों से बहुत दूर है। निर्गुण कहकर भी हम पार नहीं पा सकते। कबीर के ब्रह्म को अगर हम निर्गुण कहकर बच के निकलना चाहें तो हम नहीं निकल सकते। ठीक है, और सगुण कहकर तो बिल्कुल भी नहीं।
वह इस जगत, इस सृष्टि के अणु परमाणु में व्याप्त है। ठीक है, मतलब जो कहते हैं कि अभी जो है थियरी आई कि प्रत्येक एटम में एक गॉड पार्टिकल होता है, तो वो चीज़ हम यहाँ पहले ही अपने भारतीय दर्शन में पहले ही देखते हैं कि प्रत्येक परमाणु में ईश्वर व्याप्त है। सोचिए हम लोग कहाँ थे आज के सैकड़ों सालों पहले ही, या फिर हम और पीछे भी जाएं, यहाँ कबीर को ना देखकर और अपने वेदों में चले जाएं, अपने प्राचीन दर्शनों में चले जाए, तो वहाँ भी ये चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं कि कण कण में ईश्वर विद्यमान है। जो आज के समय में पाश्चात्य विद्वान दे रहे हैं कि एक, एक गॉड पार्टिकल होता है, तो वो हम पहले ही परिभाषित कर चुके हैं। उसे किसी मूर्ति, किसी देवालय, किसी तीर्थ में नहीं पाया जा सकता, यानी कि जो ईश्वर है वो हर जगह विद्यमान है। ठीक है, यह ना कहकर हम कि उसे नहीं पाया जा सकता, उसे वहाँ भी पाया जा सकता है, क्योंकि वह प्रत्येक कण में है, प्रत्येक हर एक धूल के कण में है, हमारे शरीर के कण कण में विद्यमान है। तो ईश्वर क्या है, प्रत्येक जगह है। हम ऐसा कहकर भी नहीं निकल सकते कि उसे जो है हम मंदिरों में नहीं पा सकते। जब ईश्वर कण कण में है तो हर जगह होने वाला है। ठीक है, लेकिन कबीर का विचार जो है वो यह मानते हैं कि उसे मंदिर, मस्जिद, देवालय में नहीं पाया जा सकता। वह अवतार ग्रहण नहीं करता। संसार की प्रत्येक वस्तु में वह छुपा है, अंतर्निहित है। ठीक है, उसका ना तो वर्णन हो सकता है और ना ही उसकी कल्पना की जा सकती है। उसे सिर्फ अनुभव द्वारा पाया जा सकता है। वह किस प्रकार है? वह गूंगे के गुड़ के समान है। ठीक है, जैसे कि एक गूंगा व्यक्ति है, वह गुड़ खाता है या फिर उसके अंदर जो गुण है वह सिर्फ उसे महसूस कर सकता है, उसे किसी को बता नहीं सकता है। ठीक है, या फिर किसी गूंगे व्यक्ति को जैसे गुड़ खिला दिया जाए तो उसका स्वाद तो उसे अनुभूति होगी, लेकिन वह बता नहीं पाएगा मीठा लग रहा है, तीखा लग रहा है। ठीक उसी प्रकार यह जो कबीर का ब्रह्म है वह ऐसा ही है। ठीक है, कबीर उसके अनेक नाम लेते हैं, राम कहते हैं, गोविंद कहते हैं, केशव, हरि, करीम, रहीम, खुदा, अल्लाह, निरंजन, अलख आदि ना जाने कितने नामों से कबीर अपने ब्रह्म को पुकारते हैं। और कबीर उसकी प्राप्ति के लिए भक्ति से, प्रेम से, आत्मानुभूति से, यानी कि इन सब चीज़ों पर जोर देते हैं कि ब्रह्म को प्रेम से पाया जा सकता है, भक्ति से पाया जा सकता है, आत्मानुभूति से पाया जा सकता है। ठीक है, और वे ईश्वर की प्राप्ति के लिए सहज समाधि पर जोर देते हैं, यानी कि जंगलों में जाकर समाधि नहीं लगानी है, अपने कार्यों में व्यस्त रहते हुए, अपना नित्य कर्म करते हुए ईश्वर के नाम का जाप करते रहने से हमें ईश्वर की प्राप्ति हो जाएगी। ठीक है, कुछ और पंक्तियां इनकी हम देख लें जिसमें वे जो है अपने ईश्वर को, अपने ब्रह्म को परिभाषित करते हैं कि ब्रह्म कैसा है। जैसे कस्तूरी कुंडली बसै मृग ढूंढे बनमाई, यानी कि जैसे कि कस्तूरी जो है वो कहाँ है, मृग के नाभि में है, लेकिन वो उसे पूरे जंगल में ढूंढता रहता है। ठीक उसी प्रकार इंसान, प्रत्येक इंसान के अंदर कण कण में ईश्वर व्याप्त है, लेकिन इंसान क्या होता है, उसे ढूंढने के लिए जंगलों में निकल जाता है, कहीं समाधि लगाता है, बैठ जाता है और सालों साल बैठा रहता है समाधि में, तो वहाँ से ईश्वर की प्राप्ति नहीं होगी। ईश्वर प्राप्ति कैसे होगी? ईश्वर की प्राप्ति होगी कि वह अपने अंदर विद्यमान है, उसे जो है पहचानो, उसकी अनुभूति करो। ठीक है, तो इस तरीके से कबीर बताते हैं, कस्तूरी कुंडली बसै मृग ढूंढे बन माही, ऐसे घट घट राम है दुनिया देखे ना। और जिन विद्वानों ने यह मान लिया है कबीर के ब्रह्म शंकराचार्य के अद्वैत वेदांत वाले ब्रह्म है, अर्थात संपूर्ण जगत में ब्रह्म परिव्याप्त है, उन्हें कबीर के इन पदों पर ध्यान देना चाहिए। और ये पद क्या है कि जब कबीर पूछते हैं कि पंडित शोध कहो समुझाई, जाते आवागमन नसाई, अर्थ धर्म और काम मोक्ष कहूँ कौन दिशा बसे भाई, उत्तर की दक्षिण पूरब की पश्चिम स्वर्ग पताल की माही, बिना गोपाल ठौर नहीं कतहूँ नरक जात धौ न काही। तो इस प्रकार की पंक्तियाँ लेते हैं और वे प्रश्न करते हैं कि जो है पंडित जरा खोज करके बताओ कि नरक कहाँ पर है, ठीक है, मुक्ति कहाँ बसती है, ये अर्थ धर्म काम मोक्ष आदि कहाँ किस दिशा में बसे हुए हैं। तो इस प्रकार का कबीर प्रश्न करते हैं, उस पर भी तंज करते हैं, उनसे भी जवाब मांगते हैं। और ये जो kabir ka darshan मैं करा रहा हूँ, ये हो सकता है कि इस बार के आपका जो Assignment है IGNOU का, उसमें भी ये प्रश्न पूछा गया है शायद, उसको भी आप देख लीजिएगा। अगर पूछा गया है तो आप यहाँ से हेल्प लेके उसको भी कर सकते हैं। और यहाँ से प्रश्न बनता ही है आपकी परीक्षाओं में। अगर आप यूपीएससी का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो वहाँ भी आपके लिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। और वहाँ अगर आपने हिंदी साहित्य विषय ऑप्शनल लिया हुआ है तो आपके लिए यह वीडियो महत्वपूर्ण है, ठीक है। और अगर और भी कोई एग्ज़ाम आप दे रहे हैं जिसमें आप हिंदी आती है तो इससे आपको निश्चित तौर पर कुछ ना कुछ मदद ज़रूर मिलेगी। अगले तथ्य पर चलते हैं, अगले विषय पर चलते हैं। जो अगला विषय है कबीर के दर्शन का, वह है जीव। जीव पर विचार करते हुए कबीर क्या कहते हैं कि कबीर जीव और ब्रह्म के पृथक अस्तित्व को स्वीकार करते हैं, ठीक है। अनेक पदों में यह संकेत दिया है कि माया के खेल के कारण दोनों अलग हो गए हैं।
यानी कि दोनों एक हैं मूलतः, लेकिन माया के कारण दोनों अलग हैं। ठीक है, और यह माया ही है जो अविद्या, मोह, पास, विषय आसक्ति आदि के द्वारा अज्ञान का पर्दा डाल देती है और हम खुद को पहचान नहीं पाते। ठीक है, कबीर कहते हैं कि जे सोऊ ते दोई जड़ा, जे जागू तो एक। ठीक है, ऐसी कुछ पंक्तियां कबीर की ओर आती हैं। पानी हेते हिम भया, हिम ही भया बिलाए, हिम हिम ही गया बिलाए। ठीक है, पानी ते ही हिम भया, हिम में गया बिलाए, कबीरा जो था सो भया, अब कुछ कही न जाए। यानी कि क्या था, पानी था, पानी से बर्फ बना, फिर बर्फ क्या हो गया, उसी पानी में विलीन हो गया, यानी कि जो असलियत में वो था उसी में समा गया। तो इस प्रकार जीव और आत्मा कुल मिलाकर, यानी जीव और ब्रह्म कुल मिलाकर अंततः क्या हो जाते हैं, एक हो जाते हैं। माया की बात करें, माया पर कबीर किस प्रकार के विचार देते हैं, तो माया ब्रह्म की ही सृष्टि है। उसकी दो शक्तियां हैं, आवरण और विक्षेप। आवरण शक्ति से वह सत्य को ढक देती है और विक्षेप शक्ति से भ्रांति उत्पन्न करती है, यानी कि छल कपट करती है हमारे साथ। उस युग की विभिन्न धर्म साधनाओं में माया की अवधारणा किसी न किसी रूप में प्रचलित थी। कबीर इससे मुक्त नहीं रह सके। वे उसे ठगनी, पापनी, मोहिनी, सर्पणी आदि कहते हैं। कबीर कहते हैं माया महाठगनी हम जानी ना, इन पंक्तियों को हम देखते हैं। और परम तत्व के साक्षात्कार में माया को बहुत बड़ी बाधा बताते हैं। वे माया के ध्वंस और विनाश की बात नहीं करते, बल्कि उसे वश में करने की बात करते हैं, उस पर नियंत्रण रखने की बात करते हैं। कबीर की कुछ पंक्तियां देखें कि कबीर माया मोहिनी मांगी मिले न हाथ, मनह उतारी झूठ करी तब लागी डोले साथ। तो इस प्रकार की ये पंक्तियां हैं, आप इन पंक्तियों को अपने उदाहरण में डाल सकते हैं। ऐसे पंक्तियां आप अपना पैसेज लिखेंगे, पैराग्राफ लिखेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, ये पंक्तियां उदाहरण के स्वरूप में दे देंगे तो आपका उत्तर जो होगा वो व्यवस्थित हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा, प्रौढ़ता आ जाएगी उसमें और आपको बेहतर अंक प्राप्त होंगे। ठीक है, जगत की बात करते हुए कबीर क्या कहते हैं कि यह जो जगत है, जो कुछ भी हमें दिखाई दे रहा है, जो कुछ भी हम देख रहे हैं, यह सब जगत है, संसार है। यह चंचल है, गतिशील है, अस्थिर है, क्षणिक है, नश्वर है, यानी कि सब समाप्त हो जाने वाला है। जो कुछ भी हम देख रहे हैं, कुछ भी यहाँ पे शाश्वत नहीं है। माया ने ही इस जगत की रचना की है, इसलिए यह जगत भ्रांतिजनक है। धन, वैभव, आडंबर, सुख भोग, संपत्ति, पद, अधिकार, ये सब जगत के ही रूप है। पर चाहे राजा हो, रंक हो, सबको एक दिन जाना है। सभी क्षणभंगुर हैं, सभी मरणशील हैं, सब एक दिन चले जाएंगे। यह संसार दिन की हाट है और जो साँझ होते ही उठ जाएगी, यानी कि दिन का बाजार है, शाम होते ही सब अपने अपने घर चले जाएंगे। और घर कहाँ है? वही ब्रह्म का दरबार।
कबीर की कुछ पंक्तियां इस संदर्भ में हम देखते हैं। कबीर कहाँ गर्बियो ऊंचे देखी आवास, काल पड़े भूई लोटना ऊपर जामे घास। और इसी प्रकार संसार की क्षण भंगु भंगुरता का वर्णन करते हुए कबीर कुछ और पंक्तियां कहते हैं। ऐसी तमाम पंक्तियां हम पा जाएंगे। तो मैं एक आध दो उदाहरण के स्वरूप में आपको दे रहा हूं कि आप अपना उत्तर लिख सकें। मैं सिर्फ उतना बता रहा हूं कि आप उत्तर आप बताने लगिए तो ऐसे पता नहीं ना जाने कितनी पंक्तियां मिल जाएंगी जीव पर, जगत पर, माया पर, एक एक टॉपिक पर। तो कुछ और पंक्तियां हैं कबीर की जगत के संदर्भ में कि कबीर कहते हैं कि यम का डंडा लगने पर भी लोग मोह को नहीं त्यागते, यानी जब यम लेके चला जाता है तब भी लोगों के अंदर माया कुछ ना रूप में विद्यमान रहते हैं। जैसे झूठे तन को क्या गरबावे, मरे तो पल भर रहन न पावे, खीर खांड घृत पिंड संवारा, प्राण लई गए बाहिर जारा। जिह सिरी रचि रचि बांधत पागा, सो सिर संचु सवारहि कागा। हाड़ जरे जैसे लकड़ी झूरी, केस जरे जैसे तृण कै कूरी। कहा कबीर न नर अजहु न जागे, जम का दंड मूड़ पै लागे। तो कबीर कहते हैं कि जो ये हाड़ मांस के शरीर को जो है सजा संवार रहे हो, घृत खांड चीज़ें खा के इसको जो है मजबूत कर रहे हो, ये सब एक दिन क्या होगा, जल जाएगा, केस जल जाएंगे और खोपड़ी जल जाएगी, शरीर जल जाएगा और हड्डियां तो ऐसे जलेंगी जैसे सूखी लकड़ी, और हमें फिर बाद में कागा नोचेगा। अगर अभी भी इस माया से हम नहीं जागे तो यम का डंडा पड़ने के बाद तो पछताने के सिवा हमारे ऊपर कुछ नहीं बचेगा, हमारे पास कुछ नहीं बचेगा। इसी प्रकार कबीर मोक्ष की बात करते हैं जब, तो कबीर इस संसार को मायाकृत संसार में वे ऐसा मानते हैं कि यह जो संसार है यह नश्वर है, जैसा कि अभी हमने पीछे बात की। वे संसार में आसक्ति नहीं रखते हैं, यह प्रवृत्त मार्गी, अतः वे प्रवृत्त मार्गी नहीं कहे जा सकते। उन्हें आमतौर पर निवृत्त मार्गी माना जाता है। मोक्ष की धारणा एक विचार रूढ़ के रूप में प्राचीन काल से ही चली आ रही थी। कबीर इस धारणा के सर्वग्रासी आतंक से मुक्त न थे और कबीर का भी ऐसा विचार था कि इंसान को मोक्ष प्राप्त होता है और वह जीवन मरण के चक्र से छूट जाता है। और इसी संदर्भ में वे पूछते भी हैं कि जो है अपने राम से कि राम मोहितारी कहाँ ले जाइए हो। ठीक है, ये पंक्तियाँ हमें देख देखने को मिलती हैं कि राम मोहितारी कहाँ ले जाइए हो, खैर राम मुझे तार कर कहाँ ले जाओगे। आपके सामने पंक्तियाँ आप देख लीजिएगा। ठीक है, कबीर के राम यानी कबीर के राम कैसे हैं, जैसा कि हम जानते हैं, मैंने इस पर कई बार बताया भी हुआ है कि जो कबीर के राम हैं वे तुलसी के राम नहीं हैं, वे अयोध्या के राम नहीं, वो दशरथ पुत्र राम नहीं है, बल्कि वे निर्गुण है, निराकार हैं। ठीक है, इस प्रकार के उनके राम हैं। और वे अपने राम को बुलाने के लिए हरि गोविंद निरंजन केशव नारायण माधव मुकुंद बिशंबर बीठला मुरारी करीम रहीम आदि अनेक नामों का प्रयोग करते हैं। और जो कबीर के राम हैं वे अभिगत हैं, परम तत्व हैं। ठीक है, वे दशरथ पुत्र राम नहीं हैं। उनकी कुछ पंक्तियां भी हम देखते हैं कि अभिगत गति कुछ कहत न जाना। ठीक है, और ऐसी कुछ पंक्तियां और लें कि लाली मेरे लाल की जित देखूं तित लाल, लाली देखन मैं गई मैं भी हो गई लाल। तो इस प्रकार की पंक्तियां आप अपने उदाहरण में डालेंगे, जो आपको देखना है कि किस विषय से कौन सी पंक्तियां संबंध स्थापित कर पा रही, उन्हीं पंक्तियों को उदाहरण के रूप में उस विषय के अंदर लिखना है। कबीर की भक्ति कैसी थी, तो निर्गुण निराकार अरूप अगोचर परम सत्ता या राम के भक्त थे कबीर। प्रश्न यह है कि अरूप और निर्गुण भगवान भक्ति का विषय कैसे हो सकता है, और भगवत विषयक प्रेम को ही भक्ति कहते हैं। भक्ति के लिए अपने उपास्य के प्रति अनन्य भावना होनी चाहिए, बिना शर्त के उत्सर्ग भावना होनी चाहिए, आत्मसमर्पण भावना होनी चाहिए। कबीर की बानियों में यह अनन्य भावना इस सीमा तक है कि वे कहते हैं कि हे गुसाई मैं तो तुम्हारा गुलाम हूँ, मुझे बेच दो। ये पंक्तियाँ हम देखते हैं कि जैसे मैं गुलाम मोहि बेच गुसाई, तन मन धन मेरा राम जी कताई, आन कबीरा हाथ उतारा, सोई गाहक सोई बेचर हारा, बेचे राम तो राखे कौन, राखे राम तो बेचे कौन। बहुत गहरी पंक्तियां हैं, आप इसको दो तीन बार सुनिएगा और इसको समझने की कोशिश करिएगा कि मैं गुलाम मोहि बेच गोसाई, तन मन धन मेरा राम जी ताई। तन मन धन सब कुछ किसके लिए? राम जी के लिए है। हे राम मैं आपका गुलाम हूँ, मुझे बेच दो। आन कबीरा हाट उतारा। और कबीर ने खुद को बाजार में उतार दिया है कि मुझे खरीद लो, जिसकी औकात हो खरीद लो मुझे। क्यों? क्योंकि मेरे ग्राहक कौन है? राम है। और मुझे बेचने वाले भी कौन है? राम है। अगर राम ने मुझे रख लिया तो मुझे कौन खरीद सकता है? किसकी औकात है मुझे खरीद लेने की? और अगर राम ने मुझे बेच दिया तो किसकी औकात है मुझे खरीदने की? अगर राम मुझे बेचेंगे तो कौन मुझे राख सकता है?
तो इस प्रकार की पंक्तियां कबीर कहते हैं और कितनी गहरी पंक्तियां हैं आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। और इस प्रकार हमने यहाँ पर कबीर के दर्शन पर बात की, हमने कबीर के ब्रह्म को जाना, माया को जाना, जीव को जाना, जगत को जाना, मोक्ष, कबीर के राम भक्त, सभी तथ्यों पर विचार किया। आप कबीर इसी दर्शन में आप कबीर के गुरु को भी ला सकते हैं कि गुरु गोविंदो हूँ खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंदियो बताए। ऐसी पंक्तियां देकर आप उसे परिभाषित करते हुए अपने उत्तर को और भी सुदृढ़ बनाते हुए चले जाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। वीडियो पसंद आता है, हेल्पफुल रहता है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर।